Hello friends, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों आज है फर्स्ट अप्रैल और आज इंडियन क्रिप्टो इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी बड़ा दिन है, क्योंकि आज से नए रूल्स और रेगुलेशन क्रिप्टो टैक्स को लेकर एप्लीकेबल हो चुके हैं। मतलब फर्स्ट अप्रैल से जो थर्टी परसेंट का टैक्स लगना था वो यहाँ पर शुरू हो चुका है। उसके अलावा भी काफ़ी कुछ बड़ी अपडेट्स है वो हम आपके लिए इस वीडियो में लाए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट की, जिसमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है लास्ट नाइट, मतलब कल के दिन अगर आप देखें यहाँ पर प्राइस जो था बीटीसी का ऑलमोस्ट फोर्टी सेवन और फोर्टी एट के बीच में लगातार तीन से चार दिनों से घूम रहा था, लेकिन यहां पर गिरावट देखने को मिली है। मार्केट 4.32% लास्ट 24 आवर्स में डाउन में आया हुआ है और 2.07 ट्रिलियन डॉलर हो चुका है टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप। इसके अलावा अगर हम बात करें बीटीसी की, 24 आवर्स में 4.54% आया हुआ है और ऑलमोस्ट यहां पर 45 को भी ब्रेक कर दिया था, लेकिन फिर से यहां पर ऊपर की ओर आया हुआ है, बाउंस बैक किया है 44,400 से। अगर हम बात करें यहां पर लास्ट सेवन डेज की, तो लगातार यहां पर जो प्राइस था वो अराउंड 47 और 48 के बीच में घूम रहा था, लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं जो करेक्शन है वो देखने को मिलेगा। अच्छा खासा करेक्शन आप यहां पर देख सकते हैं, जहां से 47 से प्राइस इसका डाउन में आते हुए ऑलमोस्ट 44 45 तक चले गया। तो यहां पर अगर हम सपोर्ट की बात करें, अभी 45 के एरिया को बीटीसी ने होल्ड करके रखा हुआ है। इसके अलावा जो अदर कॉइन्स है उनमें भी एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। पोल्का डॉट 7.67% डाउन में आया हुआ है। इसके अलावा shiba में भी लगभग 8.18% की गिरावट देखने को मिली है लास्ट 24 आवर्स में, और ये पहुंच चुका है 0.000025। मतलब कहीं ना कहीं आप देखें जितने भी कॉइन्स है वो यहां पर बीटीसी को फॉलो करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें वीकेंड की, कल से यहां पर वीकेंड शुरू हो जाएगा तो वॉल्यूम थोड़ा कम होगा, तो बीटीसी हमें 45 और 46 के बीच में घूमता हुआ दिखाई दे सकता है अगर यहां पर इस सपोर्ट को ये ब्रेक ना करे। अब बात करते हैं क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं क्रिप्टो टैक्स की, जो आज से लगना शुरू हो चुका है। Thirty percent crypto tax becomes law in India following finance bill approval. कल के दिन में यहां पर फाइनेंस बिल को अप्रूव कर दिया गया। उसके बाद फर्स्ट अप्रैल मतलब आज के दिन से, और कई लोगों को उम्मीद थी कि यहां पर हो सकता है जो बिल है उसमें चेंजेस देखने को मिल जाए, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल है, अप्रैल फूल यहां पर फाइनेंस मिनिस्टर नहीं मनाती है। जैसा कि आप देख रहे हैं उन्होंने पहले ही ये कहा हुआ है कि थर्टी परसेंट का टैक्स हम लेंगे, जहां से भी प्रॉफिट होगा, जिस जगह से भी प्रॉफिट होगा वहां पर हम टैक्स लगाएंगे, और क्रिप्टो से काफी प्रॉफिट हो रहा है तो क्रिप्टो पर टैक्स हमारा लगाना काफी ज्यादा जरूरी है। अगर हम बात करें यहाँ पर किस प्रकार की टैक्स पॉलिसी अपनाई है इंडिया ने, तो आप देख सकते हैं गैम्बलिंग के तौर पर लिया गया है लॉटरी टिकट, इसके अलावा जो हॉर्स रेसिंग होती है, इस टाइप की एक्टिविटीज से यहाँ पर क्रिप्टो को भी जोड़ा गया है। मतलब वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें तो काफी सारी ऐसी कंट्रीज है जो क्रिप्टो को टेक्नोलॉजी बेसिस पर देख रही है और उसमें काम करते हुए नजर आ रही है। लेकिन अगर हम इंडियन गवर्नमेंट की बात करें तो इन्होंने यहाँ पर गैम्बलिंग के तौर पर क्रिप्टो को लिया हुआ और थर्टी परसेंट का टैक्स यहाँ पर अप्लाई कर दिया। हो सकता है आने वाले टाइम में इस टैक्स पॉलिसी को चेंज किया जाए, लेकिन अभी की अगर हम बात करें तो अभी तो यहाँ पर कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर पैनिक में आ रहे हैं तो बिल्कुल भी पैनिक में नहीं आना है आपको। मतलब जिस प्रकार से आप ट्रेडिंग कर रहे हैं उसको थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर अब आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर जो कॉस्ट होगा थर्टी परसेंट टैक्स का उसको भी थोड़ा ध्यान में रखना होगा। उसके बाद यहाँ पर ट्रेडिंग करना है और एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमाने के बाद आप यहाँ पर क्रिप्टोज को सेल करेंगे तो थर्टी परसेंट का जो यहाँ पर टैक्स लग रहा है उसको देने में आपको परेशानी नहीं होगी, क्योंकि जो भी यहाँ पर रूल्स लॉ बने हुए हैं उनको कहीं ना कहीं हमको फॉलो करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर हम बात करें अदर कंट्रीज की तो वो यहाँ पर क्रिप्टो को एडॉप्ट करते हुए नजर आ रही है। साउथ कोरिया की तरफ से आप एक न्यूज देख सकते हैं, मतलब वहां पर जो उनके आने वाले प्रेसिडेंट है वो भी क्रिप्टो को लेकर काफी ज्यादा पॉजिटिव है। South Korea are actively trying to get into the crypto business by requesting authorization from the incoming president, जहां पर वो चाहते हैं कि जो आने वाले प्रेसिडेंट है उनकी तरफ से ऑथोराइजेशन मिल जाए, उसके बाद जो क्रिप्टो बिजनेसेस है वो भी यहां पर साउथ कोरिया में एक्टिवली काम करते हुए नजर आएंगे। अगर हम बात करें यहां पर कंट्री की, तो कंट्री ने ऑलमोस्ट 43 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किए हुए हैं डिजिटल एसेट्स में लास्ट ईयर में, और इसी से यहां पर जो इसकी पॉपुलैरिटी है उसका पता चल रहा है। मतलब अगर हम इंडिया की बात करें, यहां पर टैक्स अप्लाई कर दिया, लेकिन अदर कंट्रीज यहां पर टेक्नोलॉजी बेसिस पर इसे काफी ज्यादा अपनाते हुए नजर आ रही है। यूएई का आपने एग्जांपल देखा होगा, थाईलैंड का आपने एग्जांपल देखा होगा, यूएसए भी यहाँ पर क्रिप्टो को लेकर काफी ज्यादा पॉजिटिव है।
होगा। आई
आईएमएफ के भी स्टेटमेंट्स आपने देखे होंगे, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के, जिनका भी ये मानना है कि क्रिप्टो आने वाले टाइम में यहाँ पर काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गीता गोपीनाथ जो फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर है आईएमएफ की, उन्होंने भी यही कहा हुआ है कि यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, मतलब यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर की सिचुएशन बनी, उसके बाद से यहाँ पर क्रिप्टो का वाइडर यूज होता हुआ नजर आ रहा है। मतलब इसके जो यूटिलिटी है वो काफी ज्यादा बड़ी हुई है, और इस वजह से आने वाले टाइम में भी अगर ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होते हुए नजर आएगी तो आप देखेंगे क्रिप्टो यहाँ पर काफी ज्यादा यूजफुल होगा। और आने वाले टाइम में मतलब इनका ये मानना है कि ये भी यहाँ पर क्रिप्टो पर अभी स्टडी कर रहे हैं और क्रिप्टो के रूल्स और रेगुलेशन पर ये भी आने वाले टाइम में वर्क करते हुए नजर आ सकते हैं। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर। UAE based crypto exchange BitOasis obtains provisional approval from Dubai's new regulator, जहां पर दुबई, जहां पर काफी सारे एक्सचेंजेस अपने बिजनेस को एक्सपांड करते हुए नजर आ रहे हैं, एक और एक्सचेंज आ चुका है जिसको यहां पर अप्रूवल मिल चुका है। मतलब जो दुबई में न्यू रेगुलेटरी सर्विसेज है वो यहां पर इस एक्सचेंज को प्रोवाइड कर दी गई है। हम बात कर रहे हैं यहां पर बीटोएसिस की, जिसको यहां पर लाइसेंस मिल चुका है। इससे पहले बाइनेंस और एफटीएक्स दोनों को यहां पर ग्रीन लाइट मिल चुका था रेगुलेटर्स की तरफ से। अगर हम यूएई दुबई की बात करें, दुबई यहां पर क्रिप्टो करेंसी को अब काफी तेजी से एडॉप्ट करता हुआ नजर आ रहा है और वर्ल्ड वाइड यहां पर वो चाहता है कि क्रिप्टो करेंसी मार्केट में वो लीड करता हुआ नजर आए। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर। The future of cashback, companies adopt crypto back reward for card purchases, जहां पर अब कंपनीज भी क्रिप्टो को एडॉप्ट कर रही है। मतलब यहां पर जो कैशबैक है उसके तौर पे क्रिप्टोज को यहां पर दिया जा रहा है। कंपनीज यहां पर क्रिप्टो बैक रिवॉर्ड्स प्रोवाइड कर रही है अपने कस्टमर्स को। मतलब काफी सारी ऐसी कंपनीज है जो यहां पर क्रिप्टो बैक रिवॉर्ड्स स्टार्ट करने वाली है क्रेडिट कार्ड ट्रांजेक्शन पर। अगर कोई कस्टमर यहां पर क्रेडिट कार्ड ट्रांजेक्शन करता है तो यहां पर जो बिजनेसेस है वो ये वाली सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं अपने कस्टमर्स को। मतलब जिस प्रकार से पहले यहां पर जो कैशबैक दिया जाता था करेंसीज में, वो अब यहां पर डिजिटल करेंसीज मतलब क्रिप्टो करेंसीज में दिया जाएगा। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर जो जापान से जुड़ी हुई है। Bank of Japan official calls for G seven nations to adopt common crypto regulation, जहां पर बैंक ऑफ जापान के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने जी सेवन नेशन को यहां पर वार्न किया हुआ है कि बहुत जल्द आपको यहां पर कॉमन क्रिप्टो रेगुलेशंस बनाना चाहिए क्रिप्टो करेंसीज को लेकर।
और इसे जल्द से जल्द यहाँ पर इंट्रोड्यूस भी करना चाहिए ताकि डिजिटल एसेट्स को लेकर जितना भी कंफ्यूजन है और जो यहाँ पर दिक्कतें हो रही है वो सॉल्व होते हुए नजर आए। मतलब सेक्शंस यहाँ पर लग रहे हैं, सेक्शंस के लिए यहाँ पर क्रिप्टो का यूज हो रहा है, तो इसके लिए यहाँ पर आपको रूल्स और रेगुलेशन बनाना चाहिए, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क यहाँ पर तैयार करना चाहिए। जी सेवन नेशन की अगर हम बात करें, इसमें भी काफी सारी कंट्रीज आती है। जापान की अगर हम बात करें, जापान एक ऐसी कंट्री है जो क्रिप्टो को लेकर पॉजिटिव और वहां पर क्रिप्टो को एडॉप्ट भी किया जा रहा है। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज अपडेट। I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.